नमस्कार आप देख रहे हैं डीसी न्यूज मैं हूँ आपके साथ देव याने चौबे इसे जुड़ी सभी ख़बरों के लिए चैनल को सब्स्ट्राइब करें और लेडिस अब्डेट के लिए वेल आइकन पर किलिक करें रोष श्यर्मा बोले लोगडाउन खत्म होने तक किचिन का मास्टर बन जाओंगा प्रिम इंडिया के उपकतान रोष श्यर्मा ने कहा कि लोगडाउन के दिनों बैग घर पर रसूई में कामकाज में खूब हाथ बटा रहे हैं रोष ने कहा है कि उन्होंने पहले कभी भी र लोगडाउन की मियाद बढ़ा दी गई है इस घातक महामारी को हराने के लिए सबी लोग अपने घर में बंद रहकर खुद को सुरक्षित कर रहे हैं ऐसे में जादा तर सेलिवरिटी घर में कामकाज में हाथ बटा रहे हैं और जो काम पहले उन्होंने कभी नहीं किये उसम में भी महारत हासिल कर रहे हैं सीमी तौवरों के टीम इंडिया को कप्तार रोई शर्मा भी उनमें से एक है रोई शर्मा ने हाली में एक सू में कहा है कि लोगडाउन खत्म होने तक किचिन की मास्टर बन जाएंगे रोई थाली में पूर बारतिय तेजगानबाद इर्फा पर चर्चा की एक सवाल मेरफान फठान ने पूचा कि बहे कौन सी चीज है जो रोई ने कभी नहीं सोचा कि बहे इसे करेंगे लेकिन लोगडाउन के चलते उन्हें करनी पड़ी इसके जबाब में रोई ने का वह किचिन का काम है बहे मुझे हर तीन से चार दिन बाद रस इसा करना पड़ता है अब लगता है लोगडाउन ख़त महोने तक मैं इसमें मास्टर बन जाओंगा इसके बाद ब्रेड़ी ने उनसे उनकी बेटी की खेर से जड़ा सवाल करते हुए उन्हें बेटा से जड़ा कौन सा काम पसंद है कौन सा नहीं रोईत ने बताते हुए उन्हें अपनी बेटी को खाना खिलाना बहुत पसंद है लेकिन जहां तक पसंद ना आने वाले काम की बात है तो यह उसे सोलाना है यह बहुत मुस्किल काम है इस दौरान रोईत ने अपने तीन वंडे दोरे सतक पर चर्चा की और आईपी एल खिताब पर भी चर्चा की रोईत आईपी एल में सबसे ज़्यादा खिताब जीत का हिस्सा रहे हैं उन्होंने चार वार मुंबई इंडियंस का खिताब जीता है तो लोगडाउन में आप घर पर क्या कर रहे हैं हमें कॉमेंट करके जरूर बताएं और रोई शेर्मा की बातें आपको कैसी लगी ये हमें कॉमेंट करके बता सकती है पिलार इस खबर में इतना ही किर्केट से जुड़ी सभी खबरों के साथ हम जल्द हाजिर होंगे नमस्कार